तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे पिछले सुक्रवार यानि की आठ मार्च खो सिनेमा घरों में रिलीज वी थी बॉलीवूड के सिंगम अजय देवन की फिल्म सैतान फिलहाल जिसने सिनेमा घरों में ताबर तोड कलेक्शन करके कई बड़े रिकोर्ड अपने न देखने को मिली है सायद आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन आज अपने पंद्रवे दिन भी ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड कलेक्शन करके कई बड़े रिकोर्ड अपने नाम कर रही है तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं आजे पंद्रा दिनों का टोटल वर्ल्ड वाइट बॉक्स ओफिस कलेक्शन कितना हो जाएगा तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहीएगा लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलिवुड के सिंगम अजे देवगन को एक बहतरी नभिनेता मानते हैं और उन इस से पहले अच्छी वापनिंग लेने के साथ पूरा मार्च शनेमा घरोंपे जब कर चलने वाली है क्योंकि वाकई इससे पहले द्रस्यम 2 मैंने देखी थी द्रस्यम 2 के साथ क्या हुआ था ये तो आप सभी जानते हैं और ट्रेलर देखके मुझे लग गया था कि ये भी वैसी ही फिल्म होने वाली है तो ये फिल्म और्डियंस को बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है और यही हुआ फिल्म सैतान के साथ फिल्म सैतान ने बॉक्स ओफिस पर अभी तक जिस तरह से परफॉर्म किया है वो वाकई काबले तारिफ किया है सैतान फिल्म जोकी एक हिंदी लेंग्वेज की होरर थ्रिलर फिल्म थी जिसको डायरेक्ट किया था विकास बहल ने फिल्म को प्रेड्यूस किया था विकास बहल जोती देश पाड़ ने और अजे देवगन ने और फिल्म में हमें अजय देवगन के साथ जोतिका, आर माधवान, जान की बोधी वाला एहम किरदारों में नजर आये थे और दोस्तों फिल्म का जो बजट था वो 80 करोड रुपे से भी कम का था लेकिन सैतान फिल्म ने अपने पहले दिन यानी की ओपनिंग डे पर 15 करोड 21 रुपे की नेट कमाई की थी तो वही फिल्म ने अपने पहले तीन दिनों के विकेंड पर 55 करोड 13 रुपे इंडिया से नेट कमा लिये थे तो वहीं फिल्म की जो वल्ड वाइट कमाई थी वो 80 करोड 31 लाख रुपए हो गई थी उसके बाद फिल्म ने 10 दिनों में 106 करोड 1 लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी वही फिल्म का जो वर्ल्ड वाइट कलेक्शन था वो 152 करोड 11 लाक रुपए हो गया था उसके बाद 11 दिनों में फिल्म ने 109 करोड 19 लाक रुपए का नेट कलेक्शन कर लिया था वहीं दोस्तो आज ये फिल्म 2 करोड़ 50 लाग रुपए कमा रही है और फिल्म का 15 दिनों का टोडल बॉक्स ओफिस कलेक्शन इंडिया के अंदर 120 करोड़ 50 लाग रुपए नेट हो गया है फिल्म पूरे वर्ल्ड में 172 करोड रुपए कर रही है जो की काविले तारिफ कलेक्शन है दोस्तो ये फिल्म इंडियन बॉक्स ओफिस पर सुपर हिट हो चुकी है लेकिन दोस्तो अगर आपने फिल्म सैतान देख ली है तो आपको ये फिल्म कैसी लगी दोस्तो अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और ऐसे ही बॉलिवूड अपडेट से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा